Good morning everyone, I welcome to all of you to Prep IAS। दोस्तों आज है अक्टूबर 11 2021, मंडे का दिन है और हम लोग करने वाले हैं the Hindu Newspaper की एनालिसिस। मेरा नाम है सितेंद्र चौधरी और रोज की तरह आपके लिए कुछ सिलेक्टेड टॉपिक्स मैं यहाँ पे लेके आया हूँ। देखिए, जिन बच्चों ने कल एग्जाम दिया था, I hope आपका एग्जाम अच्छा खासा हुआ होगा। आंसर की भी सामने आ गई है। आप उसमें अब जो है, मैं तो बल्कि यही बोलूंगा आप एक आधा दिन अपने आप को रेस्ट कीजिए, उसके बाद आप आंसर की देख सकते हो। वैसे ह्यूमन नेचर होता है, आप वेट नहीं कर पाते हो, I know very well, क्योंकि मैं भी इसी प्रोसेस से गया हूँ। तुरंत आंसर की आती है, हम लोग मैच करना शुरू कर देते हैं। अगर आपका स्कोर बॉर्डर पे बन रहा है तो देखिए, अगर आपका स्कोर बॉर्डर पे बन रहा है तब भी आप मेंस की तैयारी अच्छे से शुरू कर दीजिए, और अगर सेफ जोन में है तो फिर तो आंसर राइटिंग की प्रैक्टिस आप जो है कल से ही कर सकते हो। एक दो दिन का गैप काफी ठीक है, आपने रेस्ट कर लिया, माइंड को फ्रेश कर लिया, अभी आप अपनी कार्रवाई पे लगिए, ठीक है। और अगर आप बिल्कुल फ्रेशर्स हो, जो है इस साल एग्जाम दे रहे हो 2022 में, या फिर अगले साल एग्जाम दे रहे हो 2023 में, देखिए वो अगर वो एग्जाम दे रहे हो आप तो भी कोई प्रॉब्लम नहीं है, आप आराम से अपनी तैयारी को कंटिन्यू रखिए, लेकिन अपना फोकस आप इनपुट के ऊपर दीजिए, अपनी तैयारी के ऊपर ज्यादा फोकस कीजिए, अपने सिलेबस को कवर करने में ज्यादा फोकस कीजिए। इस बात पे चिंता मत कीजिए हाय मेरा रिजल्ट कैसा होगा नहीं होगा एंड ऑल that. देखिए, अगर आप रिजल्ट की चिंता करोगे ना तो आप प्रॉपर तरीके से आउटपुट भी यहाँ पे नहीं दे पाओगे, राइट। अगर, अगर आपने देखा होगा थ्री इडियट मूवी में एक वहां पे कैरेक्टर होता है राजू, वो राजू बेचारा सिर्फ और सिर्फ आउटपुट के ऊपर ही फोकस करता है, भगवान की पूजा करता रहता है, अंगूठियां डाल के रखता है, इनपुट के ऊपर फोकस नहीं करता है। लेकिन वहां पे जो रणछोड़दास छाछड़ होता है वो सिर्फ इनपुट पे फोकस करता है, लर्निंग पे फोकस करता है, और क्योंकि वो लर्निंग पे फोकस करता है इसलिए उसका आउटपुट भी आता है, नंबर वन रैंक आता है उसका चारों साल है ना अपनी इंजीनियरिंग में। इसीलिए आप भी लर्निंग पे फोकस करो, इनपुट पे फोकस करो, जितना ज्यादा यहाँ पे फोकस करोगे ना आउटपुट तो झक मार के आ ही जाएगा। ओके, तो आप भी अपनी तैयारी इस तरह से प्रॉपर प्लान्ड तरीके से एकदम चैनलाइज करके उसको पढ़िए। खैर, आज हम लोग कौन-कौन से टॉपिक पढ़ने वाले हैं। पहला जो टॉपिक करेंगे हमारा रहेगा centre rebukes fear of the power blackouts. देखिए, इंडिया में इस समय पावर, पावर को लेकर क्राइसिस चल रहा है, कोल को लेके सप्लाई बंद हो गई है, उसके बारे में आर्टिकल है कि ऐसा क्या हो गया है कि इंडिया में, India is one of the largest producer of the coal, still India में पावर की क्राइसिस चल रही है। अरविंद केजरीवाल ने भी कहा है सरकार को, अगर सरकार ने ध्यान नहीं दिया तो दो तीन दिन के अंदर दिल्ली पूरी तरह से ब्लैकआउट हो सकता है, मतलब दिल्ली में बिजली की काफी ज्यादा किल्लत हो सकती है, ऐसा बोला गया है। खैर, आगे उन्होंने क्या बोला है, आगे कहते हैं कि Farmers in east सी, ये ईस्ट इंडिया की बात कर रहा है, ये मतलब बिहार, वेस्ट बंगाल, आसाम की बात कर रहा है। Little hope in the stir, यानी कि जो फार्मर प्रोटेस्ट चल रहा है, ईस्ट के जो फार्मर्स हैं बंगाल में या बिहार में या आसाम में, वो उनसे कोई ज्यादा उम्मीद नहीं है उसको इस फार्मर प्रोटेस्ट से, क्योंकि फार्मर प्रोटेस्ट जिस चीज की वजह से हो रहा है ना, उनको उसके लिए बेनिफिट ही नहीं मिलने वाला है। इसके बारे में पढ़ेंगे कि ऐसा क्यों है। आगे पढ़ेंगे US outlines a softer focus on Quad. Quad को लेकर यूएसए का जो स्टैंड था पहले, उसके स्टैंड में काफी चेंज आया है। ऐसा चेंज क्यों आया है, क्या वो चेंज है, इसके बारे में पढ़ेंगे फ्रॉम your GS paper. वैसे तो ये टू से बनता है, थ्री ये गलती से लिखा गया, अब इसको चेंज कर सकते हो। आगे आता है there is a consensus over Kalapani.
Kalapani को लेके पिछले साल काफ़ी ज़्यादा इशू हुआ था इंडिया नेपाल के बीच में, हमारे रिलेशनशिप भी काफ़ी ख़राब हो गए थे, you very well know that, है ना। अभी भी Kalapani को इशू को लेके वो जो रिश्ते थे हमारे पहले के जैसे नॉर्मल नहीं हुए हैं। तो ये Kalapani इशू क्या था, अभी रिसेंटली ये न्यूज़ में क्यों है, इसके बारे में आपको बताऊंगा। तो इसको हम जीएस पेपर 1 में ज्योग्राफी वाले पोर्शन से भी और जीएस पेपर 2 में आपका जो है आईआर वाले पोर्शन से भी कवर कर सकते हैं, and India and its neighbours. आगे आने वाली न्यूज रहेगी द इंडिया में Iran makes 20% more enriched uranium. ये पूरा मुद्दा क्या है Iran का, वेस्टर्न कंट्रीज को Iran से क्या प्रॉब्लम है, Iran न्यूक्लियर बॉम्ब क्यों बनाना चाहता है, यूरेनियम को एनरिच क्यों करना चाहता है, इसके बारे में थोड़ा सा आपको बताऊंगा। वैसे तो यूपीएससी के पर्सपेक्टिव से बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, लेकिन फिर भी कई बार वो Prelims में क्वेश्चन पूछ लेता है current affairs के पर्सपेक्टिव से, ठीक है। तो आप इसको यहाँ पे हम लोग देख लेंगे। आज को जो एडिटर रहने वाला है वो रहेगा China Taiwan Issue. देखिए बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है China ताइवान को लेके, आज उन सारे के सारे डाउट को हम लोग इस editorial के थ्रू कवर करने की कोशिश करेंगे। तो इसको हम लोग थोड़ा सा जीएस पेपर 1 से, क्योंकि ज्योग्राफी थोड़ी सी यहाँ पे इन्वॉल्व है, और आपका जीएस पेपर 2 में आईआर वाले पोर्शन से कवर करेंगे। आप इसको वर्ल्ड हिस्ट्री से भी कवर कर सकते हो, क्योंकि यहाँ का भी एंगल यहाँ पे मेंशन किया गया है फ्रॉम जीएस पेपर 1 के वर्ल्ड हिस्ट्री वाले पार्ट से। उसके अलावा कुछ Additional Topics रखेंगे। आज एक्चुअली टॉपिक काफ़ी कम है और मुझे ये सिलेक्शन करने में बहुत प्रॉब्लम हुई कि आज कौन-कौन से टॉपिक आपको मैं करवाऊं, क्योंकि बहुत ज़्यादा खास रेलेवेंट मुझे आज के टॉपिक लगे नहीं। खैर कोशिश की है कि आपके लिए कुछ यहाँ पे इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन कलेक्ट की जाए इन कम आर्टिकल्स में भी। खैर आगे बढ़ते हैं। आज का जो पहला आर्टिकल रहने वाला है, that article is going to be about the farmers, ठीक है। कहाँ गया? हाँ, तो फार्मर प्रोटेस्ट को लेकर आज का हम लोग पहला टॉपिक करने वाले हैं। देखिए आपने देखा होगा कि जो फार्मर प्रोटेस्ट हो रहे हैं, है ना, यहाँ पे ज़्यादातर जो किसान हैं वो या तो हरियाणा से हैं या पंजाब से हैं या फिर यूपी से हैं। अगर दूसरी जगह पे उनको सपोर्ट मिल भी रहा है ना, वो तो ज़्यादातर मोरल सपोर्ट है, प्रैक्टिकल सपोर्ट नहीं है। क्योंकि जब आप बंगाल में जाओगे या बिहार में जाओगे या आसाम में जाओगे, वहाँ के किसानों को इससे कोई ज़्यादा मतलब है नहीं। इसके पीछे कई रीज़न हो सकते हैं, लेकिन रीज़न जानने से पहले एक बार थोड़ा यहाँ पर डेटा देख लेते हैं। डेटा क्या कह रहा है? डेटा कह रहा है, अब इस समय जो इन्होंने डेटा मेंशन किया है कि देखिए यहाँ पे लिखा हुआ है प्रोक्योरमेंट और एक तरफ लिखा हुआ है allocation. Procurement and allocation. Procurement का मतलब ये होता है कि जो फूड कॉर्पोरेशन ऑफ इंडिया है, यानी कि सरकार जो वीट को या पैडी को, राइस को प्रोक्योर करती है पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए, है ना, फूड सिक्योरिटी एक्ट को एनेक्ट करने के लिए, पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन सिस्टम के लिए। तो अगर आप यहाँ पे नोटिस करो कि पंजाब, मध्य प्रदेश, हरियाणा, तेलंगाना, यूपी, अगर आप पंजाब को देखो, पंजाब में का जो है 27% प्रोक्योर किया जाता है, जो बहुत बड़ा परसेंटेज है। लेकिन अगर आप बात करो यहाँ पे वेस्ट बंगाल की, वेस्ट बंगाल का सिर्फ और सिर्फ 7% है, तमिलनाडु का भी 7% है। लेकिन एक आपको सोच के हैरानी होगी कि वेस्ट बंगाल इंडिया का सबसे बड़ा राइस प्रोड्यूसर है, उसके बावजूद भी पंजाब में सबसे ज्यादा प्रोक्योरमेंट क्यों की जाती है? हरियाणा का शेयर देखो 11% है, जबकि हरियाणा में प्रोडक्शन काफी कम होता है ओवरऑल प्रोडक्शन। तो इन सारे की सारी चीजों के पीछे आज हम थोड़ा सा रीजन जानने की कोशिश करेंगे और इसी वजह से, इसी रीजन की वजह से यहाँ के जो किसान हैं वो इतना ज्यादा प्रोटेस्ट नहीं कर रहे हैं, मतलब ईस्टर्न स्टेट्स के। क्या कहते हैं, देखिए कुछ रीजंस मैं आपको बता देता हूं। देखिए एक तो रीजन इसका ये है कि जैसे आप बिहार का एग्जांपल अगर आप लो, बिहार में 15 साल पहले 2005 में ही वहां पे मंडी सिस्टम को खत्म कर दिया गया था बाय बिहार गवर्नमेंट। और लेकिन ये जो मंडी सिस्टम है हरियाणा, पंजाब और यूपी में अभी भी काफी ज्यादा स्ट्रोंग है और मंडी सिस्टम के थ्रू सरकार उनको एमएसपी यानी कि मिनिमम सपोर्ट प्राइस प्रोवाइड करवाती है फॉर their crops, है ना। आप कमेंट सेक्शन में क्या बताओगे? आप मुझे कमेंट सेक्शन में ये बताओगे कि कितनी क्रॉप्स हैं 23, 24, 25 या 26 जिनका एमएसपी सरकार के द्वारा प्रोवाइड करवाया जाता है। तो यानी कि जो हमारे पास सीएसीपी होता है ना, ये रिकमेंड करता है सरकार को एमएसपी, है ना, और उसके बाद उसका एमएसपी प्रोवाइड करवाया जाता है एडवांस में। खैर, तो बिहार में 15 साल पहले एमएसपी को खत्म कर दिया गया था। उसके पीछे रीजन ये दिया गया था कि बिहार में सिर्फ और सिर्फ 1% किसान ऐसे हैं जो बड़े किसान हैं। बिहार में सिर्फ और सिर्फ 3% किसान ऐसे हैं जो थोड़े से मिडिल लेवल के किसान हैं। उसके अलावा बिहार में 96% जो फार्मर हैं वो बिल्कुल स्मॉल फार्मर हैं, मार्जिनल फार्मर हैं। इनके लिए इसीलिए उनके पास कोई भी सरप्लस आउटपुट नहीं हो पाता है। वो जितना भी प्रोड्यूस करते हैं वो अपने घर में ही कंज्यूम कर लेते हैं, क्योंकि यहाँ पे सब्सिडेंस टाइप ऑफ एग्रीकल्चर ज्यादा प्रोमिनेंट होती है। तो इसलिए मंडी सिस्टम को रखने का कोई फायदा नहीं है, इसलिए बिहार में उन्होंने को बंद कर दिया गया था। लेकिन अभी आप देखिए कि जो छोटे किसान होते हैं, इनके पास जो छोटी बहुत थोड़ी बहुत क्रॉप होती है बेचने के लिए मजबूरी में इनको वो प्राइवेट प्लेयर्स को बेचना पड़ता है, मजबूरी में प्राइवेट प्लेयर्स को बेचना पड़ता है। अब प्राइवेट प्लेयर क्या करते हैं, इनको एक्सप्लोइट करते हैं। जैसे एग्जांपल आपको देता हूं, जैसे पैडी की बात करें, पैडी का जो रेट है पर क्विंटल वो लगभग 1900 रुपीज पर क्विंटल है। लेकिन बिहार में जो किसान, क्योंकि बिहार में एपीएमसी सिस्टम नहीं है, उसको सिर्फ और सिर्फ बेचारे 900 से 1000 रुपए पर क्विंटल पे बेचने पे मजबूर हैं। अगर वहां पे एपीएमसी सिस्टम होता, वहां पे एमएसपी होता, तो थोड़े किसान भी उसको प्रॉपर तरीके से 1900 रुपए में बेच सकते थे। तो एक तो ये यहाँ पे ये गड़बड़ हुआ। आसाम में भी हिस्टोरिकल रीजंस हैं। आसाम, आसाम के अंदर तो मंडी सिस्टम डेवलप ही नहीं है, वहाँ पे बहुत ज़्यादा फ्लड आ जाती है तो क्रॉप डिस्ट्रॉय हो जाती है। रिमोट एरियाज बहुत ज़्यादा हैं, किसान अपनी क्रॉप को लेके मंडी में आ नहीं पाते हैं। आसाम को लेके एक अलग से सिस्टम है, वहाँ पे भी मोस्टली जो किसान हैं वो या तो वो बहुत बहुत छोटे किसान हैं या फिर बहुत बड़े किसान हैं। तो जो बहुत बड़े किसान हैं वो तो पहले से ही फायदा उठा लेते हैं, छोटे किसानों को मंडी सिस्टम से कोई बेनिफिट होता ही नहीं है। इसी तरह का सिस्टम आपका वेस्ट बंगाल के अंदर भी चलता है। वेस्ट बंगाल में बड़े फार्मर्स नहीं हैं, इसलिए उनके पास सरप्लस नहीं होता है। तो बेसिकली यही रीजन है कि वहां के किसान एमएसपी को डिमांड कर तो रहे हैं लेकिन उनकी डिमांड इतनी ज्यादा स्ट्रोंग नहीं है, क्योंकि ज्यादातर किसान वहां पे छोटे ही किसान हैं और क्योंकि एक एग्रीकल्चर एक स्टेट सब्जेक्ट होता है, इसलिए वहाँ का जो मंडी सिस्टम है या जो वो सारा सिस्टम है वहाँ की स्टेट गवर्नमेंट ही उसको हैंडल करती है, जो प्रीवियसली वहाँ से चला रहा है। तो बिहार का मैंने एग्जाम्पल इसीलिए दिया कि यहाँ के जो किसान हैं अभी जो प्रोटेस्ट कर रहे हैं, उनका कहना है कि जो स्थिति बिहार में है हो सकता है वो स्थिति बाद में हरियाणा, पंजाब और यूपी में भी हो जाए, क्योंकि एमएसपी को जब बिहार में डिस्ट्रॉय किया गया, उसको खत्म किया गया, तो वहां के किसानों की हालत पहले से बदतर हो गई, किसी तरह की इंप्रूवमेंट भी नजर नहीं आई। तो आज अगर सरकार ये कहती है कि नया लॉ लाने से किसानों की हालत तो इंप्रूव होगी, प्राइवेट सेक्टर को इन्वॉल्व करने से सरकार इनकी इंप्रूव होगी, तो ऐसा नहीं है, क्योंकि इसका एविडेंस आपको बिहार में नजर आता है। ठीक है, तो ये थोड़ी थोड़ी सी समस्या यहाँ पे है। अब बात कर लेते हैं प्रोक्योरमेंट की। देखिए अच्छे से मैंने आपको डिटेलिंग में बता दिया, हालांकि आपको पहले से पता था। खैर बात करते हैं प्रोक्योरमेंट की। देखिए ज्यादातर प्रोक्योरमेंट की कहाँ की जाती है? हरियाणा, पंजाब और यूपी में की जाती है, राइट। लेकिन यहां पे प्रोक्योरमेंट करने के बाद वो अनाज कहाँ भेजा जाता है? पब्लिक डिस्ट्रीब्यूशन के सिस्टम के थ्रू वो भेजा जाता है ईस्टर्न स्टेट्स में। तो बेचारे ईस्टर्न स्टेट को तो डबल प्रॉब्लम हो गई। पहली बात तो आप वहां पे प्रोक्योरमेंट कर नहीं रहे हो, दूसरी बात आप वेस्टर्न स्टेट से प्रोक्योर करके उसको ईस्टर्न स्टेट में लेके जा रहे हो, तो वहां पे सस्ते दाम पे उसको बेच रहे हो, तो हल्का फुल्का जो प्रोडक्शन होता है प्रोक्योरमेंट के लिए ईस्टर्न में, वहां पे उनको दाम नहीं मिल पाते हैं। बिहार में और वेस्ट बंगाल में सिर्फ और सिर्फ दो परसेंट प्रोक्योरमेंट होता है ऑल इंडिया लेवल पे, जबकि यहां की प्रोडक्शन सबसे ज्यादा होती है, क्योंकि ये वहां के जो स्टेट गवर्नमेंट है उनके ऊपर भी फोकस करते हैं और वहां पे जो किसान है वह ज्यादातर छोटे किसान है, तो वो उनकी उनकी हेल्प नहीं हो पाती है। ठीक है, तो ये पूरे का पूरा इशू था। मैंने आपको थोड़ा ज्यादा डिटेलिंग में गया हूं, आर्टिकल में कोई खास चीजें मेंशन नहीं है बेसिकली यहाँ पे। खैर आगे बढ़ते हैं। आगे कहते हैं वही पावर कट के बारे में बात चल रही है। देखिए कितने सारे आज आर्टिकल पावर कट के बारे में दिया हुआ है। सदर्न स्टेट में भी प्रॉब्लम है, नॉर्दर्न स्टेट में भी प्रॉब्लम है, हर जगह प्रॉब्लम है। इंडिया जो है दुनिया का सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है कोल का। उसके साथ साथ हम लोग फोर्थ लार्जेस्ट कोल रिजर्व भी है हमारे पास, हमारे पास, और हम फिफ्थ लार्जेस्ट प्रोड्यूसर भी हैं, हम सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर भी हैं और हमारे पास फोर्थ लार्जेस्ट रिजर्व भी है। और मजे की बात यह है कि इंडिया की जो इलेक्ट्रिसिटी है वो थ्री फोर्थ यानी कि सेवेंटी फाइव परसेंट इलेक्ट्रिसिटी हमारी कोल बेस्ड होती है, यानी कि कोल से प्रोड्यूस होती है। उसके बावजूद भी इंडिया में इस समय कोल की किल्लत चल रही है। पावर प्लांट्स हैं जितने, एक्चुअली साउथ इंडिया में तो कई सारे पावर प्लांट बंद भी हो चुके हैं क्योंकि उनके पास कोल था नहीं। ओके, नॉर्थ इंडिया में भी कई सारे ऐसे पावर प्लांट हैं जिनके पास सिर्फ और सिर्फ दो दिन का या तीन दिन का ही मैक्सिमम रिजर्व बचा हुआ है। आइडियली किसी भी थर्मल पावर प्लांट के पास लगभग नौ से लेकर दस दिन का रिजर्व रहना चाहिए, लेकिन ये काफी कम हो गया। अगर सरकार ने इस पर अभी ध्यान नहीं दिया तो हो सकता है इनको भी बंद करने की नौबत आए, लेकिन दिक्कत किसको आएगी? आम आदमी को आएगी। अब सवाल ये उठता है कि इंडिया के पास इतना ज्यादा कोल रिजर्व होने के बावजूद भी इंडिया में कोल की सप्लाई क्यों नहीं हो रही है?
देखिए इसके कई सारे रीजन हैं। पहला रीजन इसका ये है कि अभी जैसे हमारी इकोनॉमी ने ग्रो करना शुरू किया है तो इसीलिए इंडिया में इंडस्ट्रियल पावर की डिमांड बढ़ गई है। इंडस्ट्रियल पावर मतलब जो वहां पे इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है, तो एकदम से डिमांड बढ़ गई है ना, तो सप्लाई पीछे से नहीं आ रही है। देखिए ये कोई ऐसे टैप नहीं है कि आपने टैप खोला सप्लाई बढ़ा दिया, टैप बंद किया, इसके अंदर बहुत सारे लॉजिस्टिक, ट्रांसपोर्ट है ना, बहुत सारी दिक्कतें होती हैं। तो कोविड के समय में, लॉकडाउन के समय में जब डिमांड कम थी तो बहुत सारे कोल पावर प्लांट जो है अपनी बिलो कैपेसिटी काम कर रहे थे या कोल की सप्लाई नहीं हो पा रही थी, वो सारी सारी चीजें। अचानक से डिमांड बढ़ गई तो वो डिमांड को फुलफिल नहीं कर पा रहे हैं। दूसरी बात दूसरी बात यह है कि इंटरनेशनली कोल के प्राइसेस बहुत ज्यादा हाई हो गए हैं और क्योंकि कोल के प्राइसेस ज्यादा हाई हो गए हैं तो इसलिए इंडिया इंपोर्ट नहीं कर पा रहा है। भैया महंगा कोल थोड़ी आप इंपोर्ट करोगे, सस्ता कोल करोगे ना, तो कोल की कीमत बढ़ने की वजह से इंडिया में ओवरऑल इंपोर्ट कम हो गया, वो इंटरनेशनल इंपोर्ट की डिमांड कम हो गई है। ये भी एक बहुत बड़ा रीजन है, क्योंकि आपको पता है कि इंडिया सेकंड लार्जेस्ट इंपोर्टर है और ज्यादातर हम लोग इंडोनेशिया या ऑस्ट्रेलिया से ही इंपोर्ट करते हैं, और वहां पे क्योंकि दाम बढ़ गए हैं तो इसलिए वहां से इंडिया ने इंपोर्ट करना कम कर दिया है। दूसरी बात, अभी जो है आपको पता है कि इस बार रेनफॉल सितंबर के महीने में काफी ज्यादा स्ट्रोंग हो गया है ना, अबव एवरेज हो गया, उसकी वजह से भी हैवी रेनफॉल की वजह से जो माइनिंग ऑपरेशन में प्रॉब्लम आती है, है ना, माइनिंग ऑपरेशन में प्रॉब्लम आती है, तो उसकी वजह से भी हमारा यहाँ पे जो है लो प्रोडक्शन हुआ है। तो ये कुछ रीजंस हैं जिसकी वजह से कोल की यहाँ पे किल्लत इस समय चल रही है। लेट्स होप के फ्यूचर में ये भी दूर हो जाएगी। बस आपको ये रीजंस ही बताने थे और तो कोई खास नहीं है इसमें। खैर आगे बढ़ते हैं। आगे कहते हैं there is a consensus over Kalapani. देखिए काला पानी इशू थोड़ा सा को मैं बता देता हूं क्योंकि पिछले साल भी न्यूज में था, तब भी हम लोगों ने किया था। खैर 1816 में 1816 में एक ट्रीटी हुई थी ब्रिटिश इंडिया और नेपाल के बीच में, जिसे कहा जाता है ट्रीटी ऑफ सुगौली। याद रहेगा, treaty of Sugauli, S U G A U L I. इसमें क्या कहा गया था, देखिए यहाँ पे दो पॉइंट मैं आपको बताता हूं। एक पॉइंट यहाँ पे आपको जो नजर आ रहा होगा ये है काला पानी वाला पॉइंट। एक पॉइंट आपको यहाँ पे ये नजर आ रहा होगा जिसे कहा जाता है लिम्पियाधुरा, ठीक है, लिम्पियाधुरा एक जगह ये है। अब देखो यहाँ पे मैजिक आपको बताता हूं। यहाँ पे इशू ये है कि नेपाल का मानना है कि जो काला पानी रिवर है, जो काली रिवर है बेसिकली, वो लिम्पियाधुरा से ओरिजिनेट होती है। इंडिया का कहना है कि नहीं नहीं, वो काला पानी से ओरिजिनेट होती है। तो उस रिवर की ओरिजिनेशन को लेके यहाँ पे बड़ी सारी प्रॉब्लम है। इवन इवन उसकी ट्रिब्यूटरीज भी यहाँ पे हैं कई सारी। अब देखो जो 1816 में जो ट्रीटी हुई थी उसके अंदर क्या बताया गया था, उसमें यह कहा गया था कि जो आपकी काली रिवर है उसके ईस्ट साइड को तो नेपाल के पास रहेगा और उसका जो वेस्ट साइड है वो इंडिया के पास रहेगा, ऐसा बोला गया था इस ट्रीटी में। ओके, अब क्योंकि नेपाल इसका ओरिजिन लिम्पियाधुरा से मानता है तो इसलिए नेपाल कहता है कि जो ब्लू वाला रीजन है ये सारा नेपाल का है। इंडिया कहता है कि ऐसा नहीं है, काला पानी जो जगह है, काली रिवर का ओरिजिन यहां से होता है, इसलिए सारे का सारा एरिया मेरा है। तो एक्चुअली रिवर के ओरिजिन को लेके यहां पे प्रॉब्लम है।
उनका मानना कुछ हो रहा है, हमारा मानना कुछ हो रहा है। पिछले साल ये न्यूज में क्यों था? पिछले साल भी हम आपको कराया था हम लोगों ने आर्टिकल। न्यूज में ये था कि देखिए ये है यहाँ पे लिपू लेखला पास, Kalapani से लेके लिपू लेखला पास तक इंडिया ने एक सड़क बना दी, क्योंकि जो मानसरोवर की यात्रा की जाती है उसके लिए रोड काफी ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है। 2015 में भी हम लोगों ने यहाँ पे एक सड़क बनाई थी काला वहां पे सॉरी मानसरोवर की यात्रा करने के लिए, कैलाश मानसरोवर। उस समय चाइना के साथ हम लोगों ने एग्रीमेंट किया था। उस समय नेपाल को हम लोगों ने उस एग्रीमेंट के अंदर इंक्लूड नहीं किया था, तब भी नेपाल नाराज हुआ था हमारे यहाँ पे। और ये जो जगह है ना आपको, ये बहुत इंपॉर्टेंट है स्ट्रेटेजिकली, क्योंकि 1962 में जो वॉर हुआ था ना इंडिया चाइना के बीच में, सिनो इंडिया वॉर, उस समय यहाँ पे जो है इंडिया को काफी प्रॉब्लम हो गई थी। एक्चुअली इंडिया को यहाँ पे हार हार का सामना करना पड़ा था, क्योंकि यहाँ पे कोई पोस्ट थी नहीं हमारी। तो हुआ ये कि 1962 के बाद या उस दौरान भी बहुत सारे इंडियन पोस्ट हम लोगों ने यहाँ पे बना ली नेपाल के किंग के साथ मिलके। हालांकि 1962 के बाद उनको यहाँ से रिमूव कर दिया गया, लेकिन अभी भी बहुत बड़ी एक इंडिया की जो डिफेंस पोस्ट है वो Kalapani के अंदर सिचुएटेड है। बेसिकली इंडिया ही इसको कंट्रोल करता है, लेकिन नेपाल का मानना है कि वो उसका पार्ट है। खैर, तो ये पूरे का पूरा मुद्दा चल रहा था। अभी आ, नेपाल के फॉरेन मिनिस्टर ने इंडिया की यात्रा की है, तो इन्होंने Kalapani के बारे में इशू की है कि Kalapani को हम लोग बातचीत से सुधारेंगे एंड ऑल that. उसके बाद नेपाल ने अपनी पार्लियामेंट के अंदर कॉन्स्टिट्यूशन भी पेश किया था, जिसमें उन्होंने Kalapani को नेपाल का पूरा पार्ट मान लिया गया था। खैर, ये सारे के सारे पॉलिटिक्स के मुद्दे होते हैं, जैसे इंडिया में पॉलिटिक्स चलती है, चाइना में चलती है, नेपाल में भी इसी तरह की पॉलिटिक्स चलती है। लोगों के इमोशंस को एनहेंस करने के लिए, एक्साइट करने के लिए इस तरह के मुद्दे उठाए जाते हैं, ताकि लोगों का ध्यान मेन मुद्दों से भटक जाए। पूरी दुनिया में ये, ये ऐसा ही होता है। खैर, अभी ये है स्टेटस ये है कि Kalapani पूरी तरह से इंडिया के कंट्रोल में है, चाइना भी इस बात को एक्सेप्ट करता है। और अगर आपको मानसरोवर की यात्रा करनी है तो आप Kalapani से होते हुए, लिपू लेखला से होते हुए आप कैलाश मानसरोवर की आराम से यात्रा कर सकते हो। और ये ऑल वेदर रोड है, आपका जब मन करे तब भी यहाँ पे जा सकते हैं। ठीक है, चलिए अगला मुद्दा क्या कहता है? कहता है कि Iran makes 20% more enriched uranium. देखिए एनरिच्ड यूरेनियम क्या होता है? एनरिच्ड यूरेनियम का मतलब होता है जो प्योर फॉर्म होती है यूरेनियम की, प्योर फॉर्म होती है। देखिए हमारे जो नेचर में यूरेनियम पाया जाता है वो बहुत ही ज्यादा कम पाया जाता है, राइट, प्योर फॉर्म में नहीं होता है, तो उसको लेबोरेटरी में लेके जाके उसको प्योर करना पड़ता है। और ये दुनिया की सबसे टफेस्ट टेक्नोलॉजी में होता है, सबसे सोफिस्टिकेटेड और एडवांस टेक्नोलॉजी में माना जाता है यूरेनियम को एनरिच करने की टेक्नोलॉजी। तो यूरेनियम को अगर आप 20%, देखिए न्यूक्लियर बम अगर आपको बनाना है तो उसके लिए कम से कम आपको न्यूक्लियर को 90% तक एनरिच करना पड़ेगा, मतलब प्योरेस्ट फॉर्म में रखना पड़ेगा। समस्या यह है कि Iran ने अभी 20% तक यूरेनियम को एनरिच कर लिया है, एनरिच कर लिया है। तो दुनिया वाले ये डर रहे हैं, खासकर वेस्टर्न पावर्स, उनका मानना है कि Iran जो है वो न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने, बनाना चाहता है, इसलिए उन्होंने नेपाल के ऊपर सैंक्शंस लगाए हुए हैं। प्रीवियसली भी देखिए, अगर मैं एक आपको मैप दिखाता हूं यहाँ पे, इस मैप में आप देख सकते हो कि यहाँ पे आपको ये ये जो है इस्फहाना, नतांज और ये जो है कोम, ये जो यहाँ पे कुछ फैसिलिटी है जहाँ पे Iran अपने न्यूक्लियर को एनरिच करता है। और अगर Iran ने न्यूक्लियर बॉम्ब बना लिया तो ये पूरे का पूरा मिडल ईस्ट जो है वो बिल्कुल ही डिस्टर्ब हो सकता है, क्योंकि देखिए यहाँ पे आपका आता है सऊदी अरेबिया, ये आता है आपका यहाँ पे Iran, ठीक है, इन दोनों के बीच में है राइवलरी। और यहाँ पे ये एक स्ट्रेट है बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट, दुनिया का 15 से 20% जो पावर है वो इस जगह से होके गुजरता है। मतलब क्रूड ऑयल की मैं बात कर रहा हूं, नेचुरल गैस की बात कर रहा हूं। आप जरा कमेंट सेक्शन में मुझे इसका नाम तो बताओगे, इसका स्ट्रेट का नाम क्या है, बहुत इंपॉर्टेंट है। देखिए, और नेपाल और जनरली इसको Iran ही इसको कंट्रोल करता है, क्योंकि यहाँ पे छोटे-छोटे बहुत सारे आइलैंड हैं जिसके ऊपर Iran का ही कंट्रोल है। तो अगर Iran ने न्यूक्लियर बॉम्ब को यहाँ पे बना लिया, मे बी 5 साल के बाद या 10 साल के बाद, 20 साल के बाद, तो सऊदी अरेबिया और नेपाल के बीच में दिक्कत ज्यादा आ जाएगी, न्यू ये मिडल ईस्ट पूरी तरह से डिस्टर्ब हो सकता है। अब इसी डर के मारे जो वेस्टर्न कंट्रीज हैं वो चाहते हैं कि Iran बॉम्ब ना बनाए, लेकिन नेपाल, लेकिन Iran कहता है भैया मुझे तो न्यूक्लियर चाहिए। क्यों चाहिए? क्योंकि मुझे रिसर्च करने के लिए चाहिए, मेडिकल पर्पस के लिए चाहिए। रिसर्च और मेडिकल पर्पस के लिए 20% की एनरिचमेंट काफी होती है। तो वेस्टर्न यूरोप कंट्री जो है जिन्हें कहा जाता है P five plus one, P five plus one का मतलब क्या होता है, इसके अंदर 5 हमारी परमानेंट मेंबर्स होती हैं, 5 परमानेंट है ना, कौन कौन सी होती है आपको पता है। इसके अंदर एक एक्स्ट्रा भी है, पी फाइव प्लस वन इसको कहते हैं। आप मुझे ये बताओगे एक्स्ट्रा 1 कंट्री कौन सी है? पी फाइव तो हमारे पास होगी, China हो गया, फ्रांस हो गया, यूके हो गया, रशिया हो गया और यूएसए हो गया। एक अलग से भी कंट्री है, उसका नाम जरा कमेंट सेक्शन में बता दो तो बात का मजा ही आ जाएगा। अब बात यह है कि ये P five plus one country Iran के साथ नेगोशिएट कर रहे थे कि भैया हम आपको, हम आपको यूरेनियम देंगे, आप एनरिच मत करो, आपको रिसर्च के लिए चाहिए हमसे बोलो, हम आपको देंगे, लेकिन उन्होंने दिया नहीं। तो 2015 में ये डील की गई थी, लेकिन उन्होंने दिया नहीं, और बाद में 2018 में मिस्टर ट्रंप न्यूक्लियर के डील से बाहर आ गए, तो ईरान, तो Iran जो है उसको प्रॉब्लम हो गई। हालांकि यूरोपियन कंट्रीज ने उसको बड़ा सांत्वना दिया एंड ऑल that, लेकिन वो फिर भी उसको नहीं कर पाए। खैर ईरा-, Iran ने उन सारी बातों को दरकिनार करते हुए अभी twenty nine, twenty percent enrich कर लिया है यूरेनियम, ठीक है, और एक सौ, वन ट्वेंटी के जी, वन ट्वेंटी के जी मतलब एक सौ बीस किलोग्राम ट्वेंटी परसेंट एनरिच यूरेनियम उन्होंने कर लिया है। अगर वो इसको 90% तक कर लेते हैं तो Iran जो है आराम से न्यूक्लियर बॉम्ब बना सकता है। साइंटिस्ट का ऐसा मानना है कि न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के लिए आपको कम से कम वो 170 किलोग्राम यूरेनियम चाहिए, वो भी एकदम 90% प्योर है ना, प्लूटोनियम बनाने के लिए। खैर Iran एक्सपर्ट का ये मानना है कि Iran अभी भी शायद 10 साल 15 साल तक नहीं बना पाएगा, लेकिन अगर वेस्टर्न कंट्रीज उसके ऊपर कंट्रोल करती हैं प्रॉपर तरीके से यूनाइटेड नेशन की हेल्प लेके, तो शायद इसको और भी ज़्यादा डिले किया जा सकता है। लेकिन ये बात किसी से छिपी नहीं है कि Iran न्यूक्लियर बॉम्ब बनाने के रास्ते पे लगा हुआ है। चलिए आगे बढ़ते हैं, कोई खास न्यूज नहीं है। न्यूज कहती है कि US outlines a softer focus for Quad. Quad को पहले बोला जाता था Quad सिक्योरिटी डायलॉग। सिक्योरिटी का मतलब होता है डिफेंस, लेकिन अभी यूएसए ने बोला है कि Quad किसी तरह का एक, ये एक नॉन डिफेंस और नॉन मिलिट्री अरेंजमेंट है। तो अमेरिका ने Quad को लेके अपने रवैये को थोड़ा सा नरम यहाँ पे किया है। उन्होंने कहा है कि Quad जो है वो सॉफ्टर इशू के ऊपर फोकस करेगा। सॉफ्टर इशू जैसे vaccines, infrastructure, supply chain, climate change, इसके बारे में वो बात करेगा। तो उन्होंने अपने स्टैंड को थोड़ा सा सॉफ्ट किया है। देखिए अभी ओकस बन गया है, ऑस्ट्रेलिया, यूके एंड यूएसए, तो इसीलिए अभी शायद Quad की वो इंपॉर्टेंस नहीं रहेगी जो ओकस से पहले हुआ करती थी, ऐसा भी कुछ एक्सपर्ट्स का मानना है। लेकिन कुछ एक्सपर्ट का मानना है देखिए कि Quad वाले मेंबर जो है वो मालाबार नेवल एक्सरसाइज करते हैं, जो अभी वेस्ट बंगाल में इसका सेकंड फेज होने वाला है, कल मैंने आपको बताया था। उनका मानना था देखिए ऐसा बोलने से कुछ नहीं होता है, Quad अभी भी बहुत ज्यादा रेलेवेंट है और फ्यूचर में और भी ज्यादा रेलेवेंट होने वाला है। हालांकि ओकस के बाद इसकी इंपॉर्टेंस शायद थोड़ी सी कमी हो गई है, बट स्टिल इंडिया का कहना है कि देखिए हम लोग Quad को चाइना को कंटेन करने के लिए नहीं कर रहे हैं। भैया देखिए इंडिया और चाइना की इकोनॉमी का कोई कंपैरिजन ही नहीं है। तो इंडिया के पास आज के समय में इतनी कैपेसिटी नहीं है कि वो चाइना को कंटेन कर सके। हाँ, हम लोग चाइना से कंपीट कर सकते हैं, कंपीट तो अच्छी बात है, है ना, हेल्दी कंपटीशन होता है, आप भी ग्रो करिए, हम भी ग्रो करते हैं। कंपीट करने से आपका बेस्ट आउटकम बाहर निकलता है। कंटेन करना is a very different thing, क्योंकि अगर चाइना को हम लोग कंटेन करने लगेंगे तो चाइना हमारे लिए प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है, इंडियन ओशन में भी, हिमालय में भी, है ना, हर जगह प्रॉब्लम क्रिएट कर सकता है। तो ये इंडिया के एक्सपर्ट्स का कहना है कि हम लोग उसको कंटेन नहीं कर रहे हैं, ठीक है। चलिए, इतनी छोटी सी न्यूज थी। खैर आज का जो editorial है वो कहता है, देखिए आज के दो editorial थे, एक editorial एम्प्लॉयमेंट के ऊपर था जिसके बारे में आपको मैं पहले करवा चुका हूं, तो वो रिपीटेड था, और उसके अलावा उसमें बहुत ही ज़्यादा फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन दे रखी थी, डेटा वेटा पूरा, तो इतना डेटा हमें लोगों को रिक्वायरमेंट नहीं है, तो इसलिए मैंने आपको सेल्फ स्टडी के लिए छोड़ दिया है, अगर आपका मन करे तो पढ़ सकते हो। हाँ, ये वाला आर्टिकल थोड़ा इंटरेस्टिंग है, आप वर्ल्ड हिस्ट्री वाला पर्सपेक्टिव थोड़ा आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। देखिए शुरुआत करते हैं, ताइवान और चाइना का इशू है ये पूरे का पूरा, और I hope इसके बाद आपको ये प्रॉब्लम तो आपकी दूर हो जाएगी, इस टॉपिक आप समझ लोगे। क्या कहता है, देखिए ये एक लीडर हैं जिनका नाम है चांग कई शेक, में ये था, ये है माओ जिडोंग, ठीक है, ये चाइनी चाइना के लीडर हुआ करते थे, चाइना के लीडर हुआ करते थे। अब यहाँ पे बात ये हुई कि इन दोनों लीडर ने, अब इनकी दो अलग-अलग पार्टी हुआ करती थी, जो ये वाले थे ये डेमोक्रेसी में बिलीव करते थे और ये वाले जो है वो कम्युनिस्ट लीडर थे माओ जिडोंग। तो चाइना में जब सिविल वॉर चला, फाइनली उस सिविल वॉर में माओ जिडोंग की कम्युनिस्ट पार्टी वो विक्टोरियस हुई और चांग सांकी की पार्टी हार गई। तो इन्होंने क्या किया, अपने सपोर्टर के साथ ये लोग चाइना मेनलैंड से भाग के कहां चले गए, ताइवान में चले गए। ताइवान एक छोटा सा आइलैंड है, यहाँ पे आपको पता है, इसके बीच में ताइवान स्ट्रेट यहाँ पे पड़ता है, ठीक है। उसके अलावा यहाँ पे देखे जो है ताइवान जो यहाँ पे आप उसके अलावा देख सकते हो, यहाँ पे आपको ये दिखता है जापान, यहाँ पे ये है साउथ कोरिया, इससे थोड़ा ऊपर आपको नजर आता है यहाँ पे नॉर्थ कोरिया। अब उसी देखें 1949 की मैं बात कर रहा हूं, 1949 में ये लोग भाग के कहां पे आ गए थे, ताइवान में आ गए थे। तो ताइवान में इन्होंने क्या बनाया, केएमटी बोलते हैं इसको, केएमटी। आज भी यही केएमटी पार्टी जो है वहां पे काफी प्रोमिनेंट है, हालांकि अभी अपोजिशन में है बट स्टिल। तो इन्होंने आके ताइवान में एक डेमोक्रेटिक गवर्नमेंट बनाया और इन्होंने जो है चाइना में कम्युनिस्ट जो है गवर्नमेंट बनाया। तो ये थोड़ा सा इनके बीच में इशू चल रहा था। खैर, चाइना मानता है कि ताइवान उसका इंटीग्रल पार्ट है, वो ताइवान को अपने अंदर जो है उसको यूनिफिकेशन करने वाला है। तो ये पूरी का पूरा मामला यहाँ पे फंसता है। 1949 में दिक्कत ये थी कि चाहता तो ताइवान के ऊपर उस समय भी चाइना अटैक कर सकता था, लेकिन उसने किया नहीं। क्यों नहीं किया? क्योंकि यूएसए यूएसए का पूरा सपोर्ट था ताइवान को। अब आप बोलोगे सर यूएसए को ताइवान से क्या लेना देना है, क्योंकि उस समय नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में जो वॉर चल रहा था 1853, वहां पे रशिया और यूएसए इन्वॉल्व थे। रशिया नॉर्थ नॉर्थ कोरिया की हेल्प कर रहा था और यूएसए साउथ कोरिया की हेल्प कर रहा था। उस समय ताइवान ने अमेरिका का साथ दिया था। ताइवान की जितने भी शिप्स थे उसको अमेरिका के, वो ताइवान के अंदर ही खड़े होते थे, उसके जो प्लेन्स थे, जेट थे, सभी के सभी। ताइवान को कहा जाता था अनसिंकेबल एयरक्राफ्ट कैरियर, इतनी ज्यादा इंपॉर्टेंस थी। तो ताइवान ने उस समय अमेरिका का इतना ज्यादा हेल्प किया, तो मोरली अमेरिका ने भी ताइवान की बहुत ज्यादा हेल्प की। तो चाइना इस वजह से डरता था कि अगर वो ताइवान के ऊपर अटैक करेगा तो अमेरिका चाइना के ऊपर अटैक कर सकता है। उस समय चाइना बहुत पावरफुल कंट्री नहीं था, गरीब ही था, लगभग काफी ज्यादा गरीब था, ठीक है। तो वो सारी की सारी बातें हो गई। तो ये बात ये हुई कि चाइना ने, यूएसए ने जो है वो पीआरसी को रिकॉग्नाइज कर लिया 1979 में। पीआरसी का मतलब होता है Republic People Republic of China, और इन्होंने ताइवान के साथ अपने सारे रिलेशनशिप को बंद कर दिया गया अमेरिका ने 1979 में। 1979 तो ठीक रहा, उसके बाद उन्होंने बंद कर दिया गया, क्योंकि उसी समय चाइना ने अपनी मार्केट को भी ओपन किया था और चाइना ने थोड़ा थोड़ा सा राइज करना शुरू कर दिया था। तो अमेरिका ने अपने ऑफिशियल अपनी अपनी एम्बेसी को भी बंद कर दिया गया, ऑफिशियल एग्रीमेंट बंद कर दिया गया चाइना ताइवान के साथ। और चाइना ने यह कसम खाई कि हम देखिए, जैसे इंडिया बिलीव करता है ना अखंड भारत के अंदर, ऐसे ही चाइना भी अखंड चाइना के अंदर बिलीव करता है। और चाइना का मानना है कि ताइवान उसका अखंड पार्ट है, उसका इंटीग्रल पार्ट है, ठीक है। तो वो सारी की सारी चीजें यहाँ पे हैं। यूएसए की ताइवान के साथ एक ट्रीट, एक एक जो है डिफेंस ट्रीटी हुआ करती थी, उस ट्रीटी को भी अमेरिका ने यहाँ पे कैंसिल कर दिया। लेकिन उस ट्रीटी के अंदर कुछ प्रोविजंस ऐसे हैं जो अभी भी एम्बिग्यूइटी हैं, मतलब उनके अंदर अभी कंफ्यूजन है। चाइना उसको अलग तरह से इंटरप्रेट करता है, अमेरिका उसको अलग तरह से इंटरप्रेट करता है। देखिए, अमेरिका ने यह कहा कि हम अगर ताइवान को कल को कोई दिक्कत आती है तो हम उसकी हेल्प करने के लिए कमिटेड नहीं हैं, लेकिन अवेलेबल हैं। देखिए, दोनों चीजों में फर्क है, कितने समझदारी से इस तरह की टर्म्स को यूज किया जाता है। अमेरिका ने कहा that America would be available to help Taiwan.
But we are not committed to help Taiwan in case China attacks Taiwan. Commit का मतलब होता है कि आपने प्रॉमिस कर दिया, पक्का प्रॉमिस है ना। तो अगर एक बार आपने कमिटमेंट कर दिया तो उसके बाद आप खुद खुद की भी नहीं सुनते हो, इस तरह का कमिटमेंट होता है। अवेलेबिलिटी अलग बात है। अब इस बात से चाइना यह समझता है कि यूएसए ताइवान की हेल्प नहीं करेगा, ताइवान समझता है कि यूएसए ताइवान की हेल्प करेगा। अमेरिका ने अभी इस बारे में कोई क्लैरिटी यहां पे नहीं की है। खैर, तो चाइना ने कसम खाया कि वह ताइवान को अपने अंदर में मिलाएगा। हालांकि चाइना ने यह बोला कि वो कोशिश करेगा कि पीसफुल तरीके से ही ताइवान को मिलाया जाए, लेकिन अगर जरूरत पड़ी तो वो डिफेंस का सहारा भी ले सकता है, वो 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 मिलिट्री का सहारा भी ले सकता है। चाइना ने ताइवान को रिझाने के लिए, उनको खुश करने के लिए, अपने अंदर मिलाने के लिए one country two system formula को प्रपोज किया, क्योंकि इसी फॉर्मूले को चाइवा, चाइना हांगकांग के अंदर फॉलो करता है, है ना। हांगकांग हांगकांग को nineteen seventy, nineteen ninety seven में, अ, 99 इयर्स की लीज के बाद यूके ने चाइना को वापस कर दिया गया और उस समय हांगकांग को यह प्रॉमिस किया गया कि अपने अगले 50 सालों तक आप लोग अपना पॉलिटिकल सिस्टम, इकोनॉमिकल सिस्टम और जुडिशियल सिस्टम अपने अकॉर्डिंग चला सकते हो, क्योंकि हांगकांग के अंदर फ्री मार्केट को फॉलो किया जाता है, हांगकांग के अंदर डेमोक्रेसी को फॉलो किया जाता है। तो चाइना ने चाइना ने ताइवान को कहा कि देखो भैया, जैसे हम लोग हांगकांग को ऑटोनॉमी दे रखा है ना, अगर आप चाइना के अंदर मिल जाओगे आप भी इसी सिस्टम को फॉलो कर सकते हो, हमें किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं है। लेकिन ताइवान वाले इससे खुश नहीं हुए। खैर, ये थोड़ा आगे, आगे बताऊंगा। अब बात करते हैं इनके बीच में इकोनॉमिक लिंक की बात करते हैं। चाइना और ताइवान आपस में जो है बड़े इकोनॉमिक पार्टनर हैं। ताइवान, ताइवान, ताइवान जो है वो चाइना के ऊपर डिपेंड करता है अपनी इकोनॉमी के लिए। देखो, चाइना के अंदर तो पहले मार्केट इकोनॉमी नहीं हुआ करती थी, ताइवान के अंदर तो शुरू से ही मार्केट इकोनॉमी यानी कि ओपन इकोनॉमी है, कम्युनिस्ट इकोनॉमी है। लेकिन जैसे ही 1978 में चाइना ने अपनी इकोनॉमी को ओपन किया तो उस समय ताइवान की बहुत सारी कंपनीज ने चाइना के अंदर बिलियंस ऑफ डॉलर्स इन्वेस्ट कर दिया। आज भी चाइना, ताइवान की जो सबसे बड़ी बड़ी मेजर कंपनीज हैं IT sector में, सेमीकंडक्टर वाली सेक्टर में, वो चाइना में ही बेस्ड हैं। 2019 में दोनों कंट्री के बायलेटरल रिलेशनशिप जो थे वो थे कितने, 150 बिलियन डॉलर, जो कि ताइवान का 15% जीडीपी होता है। इसका मतलब ताइवान की जीडीपी पूरी तरह से चाइना के ऊपर डिपेंड करती है, जबकि चाइना की जीडीपी ताइवान के ऊपर हार्डली 1% से भी कम डिपेंड करती है। इसका मतलब ताइवान को चाइना की ज्यादा जरूरत है। तो ये तो हो गया आपका इकोनॉमिक एंगल। हिस्ट्री मैंने आपको थोड़ी सी यहाँ पे बता ही दी। अब बात करते हैं पॉलिटी के बारे में। जब केएमटी के लीडर्स, यानी कि जो आपने हम लोगों ने यहाँ पे देखा कि जब ये चांग काई शेक जब ये भाग के ताइवान में आ गए थे तो इनकी पॉलिटिकल पार्टी को कहा जाता है केएमटी। केएमटी जब ताइवान के अंदर भाग के आया तो क्योंकि ये डेमोक्रेसी में बिलीव करते हैं, है ना, they are the descendants of the mainlander, मतलब चाइना की मेनलैंड से जो लोग भाग के आए थे ये उनके डिसेंडेंट्स हैं, उनके उनके बच्चे हैं बेसिकली। ये फॉलो करते हैं वन चाइना पॉलिसी को। इसका मतलब ये हुआ कि केएमटी जो है वो ताइवान की इंडिपेंडेंस में बिलीव नहीं करता है। केएमटी का कहना है कि ताइवान और चाइना एक हैं, एक हैं, ठीक है, इसलिए हम लोग इंडिपेंडेंट क्यों हों भैया, चाइना भी तो हमारा ही है, ऐसा मानना है केएमटी वालों का। लेकिन उसके अलावा एक और डेमोक्रेटिक पार्टी है वहां पे जिसे कहा जाता है डेमोक्रेटिक प्रोग्रेसिव पार्टी। ये लोग इंडिपेंडेंस में बिलीव करते हैं क्योंकि ये लोग वहां के इंडिजिनस पॉपुलेशन से बने हुए हैं, मतलब वहां के जो इंडिजिनस लोकल पॉपुलेशन है उसकी पार्टी है। केएमटी जो है उन लोगों की पार्टी है जो शुरू में भाग के वहां पे आए थे। KMT does not believe in independence, लेकिन डीपीपी बिलीव्स इन इंडिपेंडेंस। उस डीपीपी को लेके चाइना को प्रॉब्लम है, केएमटी को लेके उनको प्रॉब्लम नहीं है। अब बात यह है कि यहाँ के जो लीडर हैं, ये जो साई हैं, यहाँ के जो लीडर हैं, ये डीपीपी पार्टी से बिलोंग करती हैं, जिसकी वजह से चाइना काफी अग्रेसिव जो है इनके लिए स्टैंड होता है। इनका भी चाइना को लेके जो है थोड़ा अग्रेसिव स्टैंड होता है। हालांकि ये खुल के नहीं कहते कि हमें इंडिपेंडेंस चाहिए, खुल के तो वो कह भी नहीं सकते बेसिकली, क्योंकि मोस्टली कंट्री दुनिया में चाहे ताइवान को रिकॉग्नाइज ही नहीं करती है। खैर, तो चाइना थोड़ा सा अग्रेसिव हो गया है। चाइना लगातार वहां पे अपने जेट्स को भेजता रहता है, ताइवान को थ्रेट करता रहता है, तो बहुत सारी प्रॉब्लम यहाँ पे वो क्रिएट करता है। तो जब ताइवान थोड़ा सा अग्रेसिव हो गया तो चाइना ने भी वन कंट्री टू सिस्टम को नेगलेक्ट कर दिया। तो चाइना ने कहा देखो बहुत हुआ सम्मान, अगर हमारी बात नहीं मान रहे हो तो अभी हम लोग आपको ये सिस्टम देंगे ही नहीं, हम अभी आपको चाइना के अंदर मिला के ही रहेंगे, चाहे जो चाहे जो है उसको फोर्स से, चाहे वो अभी तो देखो पीसफुलनेस की तो बात ही नहीं करते हैं वो लोग, वो सीधा वायलेंस की बात करते हैं। तो चाइना जो है लगातार थ्रेट करता रहता है ताइवान को, और ताइवान के खैर कोई बहुत ज्यादा ऑप्शंस ताइवान के पास अभी बचे नहीं हैं। लेकिन यहाँ पे यूएसए क्या कहता है, यूएसए का स्टैंड क्या है? देखिए यूएसए ऑफिशियली ताइवान की इंडिपेंडेंस को सपोर्ट नहीं करता है, क्योंकि यूएसए भी वन चाइना पॉलिसी को ही फॉलो करता है, इंडिया भी वन चाइना पॉलिसी को फॉलो करता है। मतलब हम लोग ताइवान को सेपरेटली कंट्री रिकॉग्नाइज ही नहीं करते हैं। दुनिया की मोस्टली कंट्री ताइवान को सेपरेटली रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं, लेकिन यूएसए ने कहा है कि वो उसको सपोर्ट करेगा। हाँ, ठीक है। तो रिसेंट टाइम में जब मिस्टर ट्रंप वहां थे तो बहुत सारे हाई प्रोफाइल ऑफिशियल्स ने ताइवान का विजिट किया था, और इस समय भी जब बाइडेन का जब वहां पे शपथ समारोह था, उन्होंने ताइवान के लीडर्स को अमेरिका में इनवाइट किया था। और ऐसा रिपोर्ट भी आया था कि पिछले हफ्ते कि अमेरिका के जो डिफेंस पर्सनल हैं, उनके जो सोल्जर्स हैं, वो ताइवान की आर्मी के साथ, मिलिट्री के साथ ट्रेनिंग कर रहे हैं, जिसकी वजह से भी चाइना को काफी ज्यादा प्रॉब्लम यहाँ पे है।
ठीक है, लेटेस्ट स्टेटमेंट अभी चाइना के, अभी देखिए आपको पता है कि ताइवान नेशनल डे था, उस समय चाइना के जो प्रेसिडेंट हैं मिस्टर जी जिनपिंग, इन्होंने स्टेटमेंट दिया था। हालांकि ये स्टेटमेंट बहुत ज़्यादा हार्श नहीं था इस बार, क्योंकि इस स्टेटमेंट से दो दिन पहले उन्होंने मिस्टर बाइडेन से फोन पे बात की थी, तो इसकी वजह से वो थोड़ा सा उनका अग्रेशन जो है वो ठंडा हो गया था। खैर वो बात तो पूरी की पूरी हम यहाँ पे करते हैं, लेकिन बात यह है कि अभी भी चाइना पूरी तरह से चाहता है कि वो ताइवान को कब्जे में कभी भी ले सकता है। लेकिन क्वेश्चन यहाँ पे उठता है कि क्या चाइना ताइवान को इन्वेड करने के लिए प्रिपेयर्ड है? बिल्कुल है। सिक्योरिटी ऑफिशियल्स का कहना है कि अगले पाँच से छह साल में ताइवान को कंट्रोल करने वाला है चाइना पूरी तरह से। अभी तक तो वो सिर्फ थ्रेट करता है, लेकिन चाइना उसके लिए पूरी तरह से तैयार है। ठीक है, अब इसका अलायंस के ऊपर क्या फर्क पड़ेगा या फिर अलायंस का इसके ऊपर क्या फर्क पड़ेगा? जैसे Quad की अगर हम लोग बात करें या फिर आप ओकस की बात करो, ओकस के आने की वजह से ऑस्ट्रेलिया भी यहाँ पे एक पावर बन के उभरने वाला है अगले कुछ सालों में। देखिए अभी तक तो नहीं, लेकिन आगे जरूर होगा, जिसकी वजह से हो सकता है कि चाइना थोड़ा सा अपने कदम पीछे खींच ले, क्योंकि उसको पता है कि अमेरिका, ब्रिटेन, ऑस्ट्रेलिया, फ्रांस यहाँ पे बहुत ज्यादा स्ट्रोंग है, तो हो सकता है वो ताइवान को डायरेक्टली उसको इन्वेड ना करे, क्योंकि अगर एक बार चाइना ने ताइवान को इन्वेड कर दिया तो समझ लीजिए कि चाइना के ऊपर पूरी दुनिया से सैंक्शंस लगाए जा सकते हैं और लगाए भी जाएंगे, और जिसकी वजह से चाइना पूरी तरह से अलग थलग पड़ सकता है। तो ये बहुत ही ज्यादा एक खतरनाक मूव होने वाला है चाइना के लिए अगर उसने ताइवान को यहाँ पे कंट्रोल कर लिया, क्योंकि जापान भी खुल के ताइवान को सपोर्ट करता है। हालांकि जापान भी वन चाइना पॉलिसी को ही फॉलो करता है, ताइवान को रिकॉग्नाइज नहीं करते हैं ऑफिशियली, बट स्टिल जापान के अंदर भी ऐसे बहुत सारी स्टेटमेंट आनी शुरू हो गई हैं जिसमें उन्होंने कहा है कि ताइवान की सिक्योरिटी जापान की भी रिस्पॉन्सिबिलिटी है। तो इस समय चाइना एकदम, मैं तो बोलूंगा कि अंगारे के ऊपर बैठा हुआ, आग के ऊपर बैठा हुआ है। अगर उसने ताइवान को थोड़ा सा भी हाथ लगाया तो वेस्टर्न पावर्स बहुत ज्यादा स्ट्रॉन्ग एक्शन यहाँ पे ले सकती हैं। ठीक है, खैर तो ये जो मूव है ये उल्टा भी पड़ सकता है, यानी कि जो ओकस है, जो Quad है, ये उल्टा भी पड़ सकता है। चाइना जो है इससे और ज्यादा अग्रेसिव होके इसको यूनि-, अपनी यूनिफिकेशन के लिए और ज्यादा अग्रेसिव स्टेप यहाँ पे ले सकता है। ठीक है, खैर ताइवान एक बहुत ही ट्रिगर पॉइंट यहाँ पे उभर के आएगा दुनिया में, अभी भी है, फ्यूचर में भी है। यूएसए और चाइना की रिलेशनशिप डिवाइड इस बात पे डिपेंड करती हैं कि चाइना ताइवान को किस तरह से फ्यूचर में ट्रीट करता है। अगर आप इंडो पैसिफिक की टेरिटरी की बात करो तो इंडिया को भी जो है यहाँ पे कदम फूंक फूंक के रखने चाहिए, हर चीज को ध्यान में रखते हुए नेशनल इंटरेस्ट पे फोकस यहाँ पे इंडिया को करना चाहिए। ठीक है, तो आज का यही हमारे हो गए प्रॉपर तरीके से आर्टिकल। कुछ एडिशनल रीडिंग में आप यहाँ पे देख सकते हो, अ, इंडिया चाइना, अ, जो ताइवान ता-, तवांग के अंदर हमारा डिसएंगेजमेंट है उसको लेकर आर्टिकल है। आगे कहता है मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस का ऑफिस के बारे में बात कर रहे हैं।
आगे कहता है कि जो ओडिशा में जो क्योंझार है, जो यहाँ पे कोल माइंस हैं, आयरन माइंस हैं, उनको लेके यहाँ पे थोड़ी पोल्यूशन है एंड कंटेनमेंट ऑल दैट। थोड़ा थोड़ा भी आप इसको पढ़ सकते हो एग्जांपल के पर्सपेक्टिव से। हमने जीएस पेपर 3 में कई बार एग्जांपल मेंशन करने के काम आते हैं, तो ये वाला एग्जांपल बहुत बढ़िया यहाँ पे रहेगा। आगे कहता है कि too many questions arising from the Q E S data, इसी डेटा की मैं बात कर रहा था। अगर आपको इकोनॉमी के कॉन्सेप्ट समझ में आते हैं ठीक ठाक तो आप इस आर्टिकल को भी यहाँ पे पढ़ सकते हो। चलिए आगे जो है कुछ भी नहीं है, आगे सिर्फ और सिर्फ हम लोग आज की क्लास को खत्म करने वाले हैं। चलिए that is all for the day, thank you very much, all the best and जय हिंद।